सुप्रभात बच्चों, कैसे हो आप सब? आशा है आप सब अपने स्थान पर कुशल मंगल होंगे। आज हम हिंदी वर्णमाला के व्यंजन स की कहानी लेकर आए हैं। किसकी कहानी लेकर आए हैं बच्चों? स की कहानी। तो आप कहानी सुनने के लिए तैयार हो? तो हम शुरू करें स की कहानी। एक बार सहारनपुर नामक स्थान पर, कहाँ पर बच्चों? स से सहारनपुर नामक स्थान पर संजीव नाम का एक साक्षर व्यक्ति रहता था। कौन रहता था सहारनपुर में बच्चों? स से संजीव नाम का एक साक्षर मतलब पढ़ा लिखा व्यक्ति रहता था। उसका रंग सांवला था। उसका घर सड़क के पास था। क्या था बच्चों वो? स से सांवला रंग था उसका और उसका घर बिल्कुल स से सड़क के बिल्कुल पास में था। संजीव था वो एक सरकारी संस्था में काम करता था। उसकी पत्नी का नाम सीमा था। क्या था संजीव? एक स से सरकारी स से संस्था में काम करता था और उसकी पत्नी का नाम क्या था बच्चों? स से सीमा था। उनकी दो संतान थी और उनका दोनों का नाम सूरज और संध्या था। उसके परिवार में कुल सात सदस्य थे। क्या था? उसकी दो सदस्य संतान थी और उनका नाम क्या था बच्चों? स से सूरज और स से संध्या। और उसके घर में कुल कितने सदस्य थे बच्चों? स से सात सदस्य थे। और संध्या जो थी वो बहुत समझदार, सरल और सुंदर थी। क्या थी संध्या? स से समझदार थी और बहुत ही स से सरल और बहुत स से सुंदर थी। संध्या ने सात साल की आयु में संगीत के सातों सुरों को साध लिया था और उसके लिए उसे सरकार से स्वर्ण पदक भी प्राप्त हुआ था। क्या किया था संध्या ने? स से सात साल की आयु में स से संगीत के स से सातों सुरों को साध लिया था और इसीलिए उसे क्या मिला था सरकार से बच्चों? स से स्वर्ण पदक मिला था। उसका सपना बड़े होकर समाज की सेवा करना था। किसकी सेवा करना था बच्चों? स से समाज की सेवा करना था।
जिसे साकार करने के लिए वो सदैव समय का क्या करती थी? स से सदुपयोग करती थी। और उसका भाई सूरज एक सिपाही बनना चाहता था और सरहद पर खड़े होकर दुश्मनों को सबक सिखाना चाहता था। क्या था सूरज बनना चाहता था बच्चों? स से सिपाही बनकर और स से सरहद पर खड़ा होकर दुश्मनों को सबक सिखाना चाहता था। जो संजीव था वो अपने बच्चों को हमेशा सही सलाह देता था। क्या करता था? स से सही सलाह देता था। एक दिन शाम का समय था, मौसम बहुत सुहाना था और संध्या अपनी पढ़ाई समाप्त करके क्या कर रही थी बच्चों? अपने भाई सूरज के साथ सांप सीढ़ी का खेल खेल रही थी। क्या कर रही थी बच्चों? स से सांप सीढ़ी का खेल खेल रही थी। और उसकी माँ जो थी वो कहाँ थी बच्चों? मम्मी गली में सब्जी वाले से साग खरीद रही थी। क्या कर रही थी? स से सब्जी वाले से स से साग खरीद रही थी। तभी जो संध्या थी उसको क्या लगा, एक अजीब सी गंध आई और वो तुरंत रसोई घर में गई। तो उसने देखा गैस का स्विच ऑन था और कुकर से पानी निकलने की वजह से आग बुझ गई थी। उसने तुरंत गैस के स्विच और सिलेंडर का रेगुलेटर बंद किया। क्या किया संध्या ने? गैस का स से स्विच जो था वो बंद किया और स से सिलेंडर का रेगुलेटर भी बंद किया और घर की सभी खिड़की दरवाजे खोल दिए। फिर उसने इसकी सूचना अपनी माँ को गली में जाकर दी। कहाँ दी अपनी माँ को सूचना? गली में जाकर सूचना दी। और आज संध्या की जो स से समझदारी थी उसकी वजह से बहुत बड़ा संकट सबके सर से टल चुका था और समीप खड़े सभी लोगों ने संध्या की जो समझदारी थी उसकी क्या की? सराहना की। क्या की बच्चों? स से सराहना की कि उसने बड़ी समझदारी से इस संकट से सबको बाहर निकाल दिया। तो बच्चों, हमारी कहानी यहीं पर समाप्त होती है। अब हम कुछ शब्दों की दोहराई करेंगे जो हमने इस कहानी में की। तो देखो बच्चों, ये कौन है? बिल्कुल सही, कौन है ये? संजीव। और संजीव की पत्नी का नाम क्या था बच्चों? स से सीमा। और ये कौन है बच्चों? स से संध्या। कौन है ये? स से संध्या। और ये कौन है बच्चों? स से सूरज। कौन है ये? सूरज। और संध्या को संगीत के लिए क्या मिला था सरकार से? बिल्कुल सही, स्वर्ण पदक मिला था। वो जो सूरज था वो क्या बनना चाहता था बच्चों? बिल्कुल सही, सिपाही बनना चाहता था। और वो क्या खेल खेल रहे थे? सांप सीढ़ी का। क्या है ये? सांप सीढ़ी का खेल। और ये क्या है बच्चों? बिल्कुल सही, सिलेंडर, जिसको संध्या ने बड़ी समझदारी से बंद किया और बहुत बड़ा संकट उनके सिर से टल गया था। तो बच्चों, हमारी कहानी और शब्दों की दोहराई यहीं पर समाप्त होती है। आप सब कहानी और शब्दों की दोहराई अपने घर पर अच्छे से करना। अब हम अगली वीडियो में मिलेंगे अगली कहानी के साथ। तब तक बाय बाय, आपका दिन शुभ हो।